अस्सलाव अलेकूम, वेलकम टू माई चैनल, आज हम बनाने जा रहे हैं मलाई बोटी कबाग, शादियों जैसा मलाई बोटी कबाग, घर पे ही बनाएं, ये देखिए, ये कितना अच्छा है, देखिए गोष्ट बहुत अच्छा गल गया, फोक से भी तोड़ने से तुट ज चलिए, अब हमेंसे बनाना शुरूब होते हैं, ये मालेली गोष्ट चक्ती वाला गोष्ट है, अब हम इसमें दालेंगे, वन टीस्पून शाही जीरा, एक दालचीनी का चकला, पांच लाइची, हाफ टीस्पून कवाब चीनी, जैफल, जायत्री, जायत्री का पौडर है मेरे पास, और हाफ टीस्पून काली मिर्च, अब इन सब मसालों को पीस लेंगे, पीसने के बद, हम इसमें दालेंगे, दो टेबल स्पून पापाई का पेस्ट, और ये जो मसाले ड्राइ मसाले थे, हम जिसे ग्रैंड कर लिए, ये भी इसमें दाल देंगे, इसमें मिक्स क 1 टीस्पून मिर्ची, 1 टीस्पून नमक, नमक अपने हजबे जाइखा दाल लेजे, बाद में चक्के भी नमक दाल सकते, 1 बाइ 4 टीस्पून हल्दी पॉडर, और ये हरी मिर्च, 3 हरी मिर्च, कोतमेर और पुदीना का पेस्ट है, इसे हम ग्रैंड कर लिए, इन सब चीज कर लिए, कोतमेर आदा कटा लें, पुदीना 20-25 पत्ते लेके ग्रैंड कर लिए, अब हम इसमें, तीन टेबल स्पून मलाई दालेंगे, क्योंकि इसका नामी मलाई बोटी कबाब है, इसमें मलाई पढ़ती, जो हम घर में निकालते मलाई घी बनाने के लिए, वो मलाई सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लें, हाग से अच्छे से मिला लें, देखिए, एक दूसरे में गोष्ट के साथ, कितना अच्छा मिला रूय है, अच्छे से मिला लें, अब इसे धाक ए, दो से तीन घंटे के लिए रख दिए, टीज्पून मतलब, ये टेबल स्पून जब मैं बोलती हूं यह बड़ा है टी स्पून यह छोटा है अब तीन घंटे हो गए हम इसे फिर से एक बार मिक्स कर लिंगे यह देखिए यह अच्छे से मैरिनेट हो गया गोर्ष्थ अब एक कडाई में एक टेबल स्पून आइल लें आइल गरम होने दें उसके बाद गरम से लगा हुआ वो इसमें दाल देंगे यह देखिए यह गोर्ष्थ हम दौऄ देखिए इससे फूल फ्लेम पर ही रखें देखे अच्छे से पकरा हम इसमें पपाया लगाए पपाई कच्छी पपाई का पेस लगाए उस वज़े से गोष्ट अच्छे से गल जाता देखे अच्छे से पक रहा है अब ये अपना तेल छोड़ना शुरू कर दिया ये आहिस्ता से हलके हाथसे से मिला लें क्योंकि गोष्ट बहुत नरम है मुलायम है मुम में दालते ही हो जाता ऐसे कबाब है ये देखे अब ये बनके तैयार हो गया मसाला उसको गोष्ट को चिपक गया देख सकते हैं अब हमेंसे डिश आउट करेंगे मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें ये देखे ये कितना अच्छा दिखरा फुश रंग है मुम में दालते ही घुजाता एक बार आप लोग ज़रूर ट्राइ करें और मु आप देख सकते हैं ये देखिए कितना अच्छा फुश रंग दिखरा जायके में भी बहुत अच्छा है ये